रेवाड़ी के धारूहेड़ा चुंगी स्थित होली चाइल्ड पब्लिक स्कूल का वार्षिक उत्सव संपन्न। HCPS के 45वें वार्षिकोत्सव में दिखी कला और संस्कृति की झलक। होली चाइल्ड पब्लिक स्कूल रेवाड़ी का दो दिवसीय 45वां वार्षिकोत्सव स्कूल प्रांगण में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। प्रशासनिक सेवा में उच्च पद पर आसीन स्कूल के पूर्व छात्र नवनियुक्त आईएफएस नीतीश मौर्य और अंकित मंगला कमांडर इंडियन नेवी को विशिष्ट अतिथि के रूप में देखकर सभी गर्वित थे। दीप प्रज्वलन के पश्चात कार्यक्रम का आगाज सरस्वती वंदना से हुआ। छात्रों ने अपने अभिनय, नृत्य और संगीत की त्रिवेणी से सबको सम्मोहित कर दिया। नन्हे मुन्ने छात्रों ने अपने नृत्य के माध्यम से तनाव मुक्त रहकर सपनों को पूरा करने और प्रत्येक परिस्थिति में हौसला रखने का संदेश दिया। महाराष्ट्र, उत्तराखंड, हिमाचल, बंगाल, हरियाणा, पंजाब और गुजराती नृत्य ने अखंड भारत की झांकी प्रस्तुत की तो फौजी नृत्य ने देशभक्ति तथा हनुमान चालीसा की प्रस्तुति ने ईश भक्ति की पावन धारा को प्रवाहित कर दिया। सोशल मीडिया पर बती सक्रियता को बच्चों ने एक अलग अंदाज में प्रस्तुत कर दर्शकों को भी सोचने पर विवश कर दिया। विशेष पुरस्कारों में श्री रामलाल सचदेवा छात्रवृत्ति के अंतर्गत सीबीएसई बोर्ड परीक्षा दस जमा दो में स्कूल टॉपर कुमारी मुस्कान को इक्कीस हजार रुपये तथा दस जमा दो कला संकाय में स्कूल टॉपर कुमारी मुस्कान यादव को इक्कीस हजार रुपये। दस जमा दो में पचानवे प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले इक्कीस छात्रों में प्रत्येक को ग्यारह हजार रुपये। दसवीं की बोर्ड परीक्षा में पचानवे प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले महक वर्मा, आयशा, कोमल अग्रवाल, रितु, अंश धवन, आरती, कुणाल यादव, अपार डाटा और शिवम कौशल प्रत्येक छात्र को इक्यावन सौ रुपये की छात्रवृत्ति प्रदान की गई। सीबीएसई द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित ताइक्वांडो में स्वर्ण पदक विजेता राहुल देवरारी को ग्यारह सौ रुपये और कांस्य पदक विजेता रोहन को इक्कीस सौ रुपये तथा राज्य स्तर पर नेटबॉल में बारहवीं साइंस के दीपेश और कॉमर्स के योगेश को प्रथम स्थान प्राप्त करने पर इक्यावन सौ रुपये। हरियाणा में राज्य स्तर पर ताइक्वांडो में स्वर्ण पदक विजेता राहुल देवरारी को ग्यारह सौ रुपये तथा रजत पदक विजेता मनीष देवरारी और गीत को इकतीस सौ रुपये, कांस्य पदक विजेता कार्तिक को इक्कीस सौ रुपये तथा फुटबॉल खिलाड़ी गुलशन कुमार का राष्ट्रीय स्तर पर चयन होने पर इक्यावन सौ रुपये की छात्रवृत्ति प्रदान की गई। श्री रामलाल सचदेवा छात्रवृत्ति के अंतर्गत कुल तीन लाख छियासठ हजार छह सौ रुपये की राशि प्रदान की गई। स्कूल में खेलों में विशेष उपलब्धि हासिल करने पर बारहवीं के हर्षित और कुमारी ज्योति को पुरस्कृत किया गया। जूनियर वर्ग में सर्वश्रेष्ठ छात्रा का पुरस्कार कुमारी जारोल और सीनियर में कुमारी याविका को दिया गया।
शिक्षा, कला, खेल, विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में जिला और स्कूल स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले जूनियर वर्ग में हर्षित, सक्षम, प्रियांश, टीशा शर्मा, आदित्य, साइना सचदेवा, प्रणवी सोनी, नियति, मान्या एवं सीनियर वर्ग में शिका, ईलाक्षी, ईशानी, साक्षी, अस्मी, मुस्कान, मनमयूर, नव्या, वैशाली, प्रियांशी, ऋषिका, रान्या, तान्या, याशिका, कार्तिकेय, आशा, हर्षिता, मेघा गुप्ता, साक्षी अग्रवाल और अक्षय को विशेष प्रतिभा सम्मान से नवाजा गया। जीवन में अंकों के साथ साथ सामाजिक व्यवहार का भी विशेष महत्व है। इस कारण सर्वोत्तम व्यवहार के लिए जूनियर वर्ग में हर्षीन, मानविक कालरा, आद्या दुआ, वेरोनिका, तनिष्का, अनन्या, हर्षिका यादव, आयुषी, वृद्धि, राघव, साहिल एवं सीनियर वर्ग में कनिष्का, तन्मय, गर्व, वंशिका, हर्षिता, मुस्कान, शगुफ्ता, क्रिश, वंशिका, नैन्सी, माधव, क्रिश, वंशिका, अमन मलिक, लक्ष्य गौतम, योगिता शर्मा, प्रिशा माहेश्वरी, लक्ष्य, भास्कर, योहाना तथा विशेष कला प्रतिभा सम्मान से मुकुल, नंदनी, महिका, काम्या, दिव्या, पायल, अपूर्वा, सलोनी, वंशिका, योगश, लविशा, मधु, लखन, श्रेया, अदिति, कनन, वंश, गुंजन को सम्मानित किया गया। स्टूडेंट्स काउंसिल के चारों सदनों के कप्तान और उपकप्तान सहित सभी सदस्यों तथा स्कूल बैंड के छात्रों एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम के पाँच सौ छियासी प्रतिभागियों सहित 780 छात्रों को पुरस्कृत किया गया। प्रधानाचार्य श्रीमती विम्मी जॉली ने पिछले दो वर्षों के परीक्षा परिणाम, शिक्षा, खेल, कला, विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में जिला एवं राज्य स्तर पर उपलब्धियों का उल्लेख करते हुए स्कूल की वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत की। स्कूल के पूर्व छात्र विशिष्ट अतिथि अंकित मंगला और नीतीश मौर्य ने स्कूली स्मृतियों में भावुक होकर अपने संबोधन में कहा कि हमें गर्व है जिस स्कूल में हमने पढ़ाई की आज उसी स्कूल के वार्षिकोत्सव में विशेष अतिथि का सम्मान और आपसे अपने अनुभव साझा करने का सौभाग्य मिला है। हमें ये बताते हुए अपार हर्ष हो रहा है कि होली चाइल्ड पब्लिक स्कूल के मार्गदर्शन, शिक्षा, संस्कार और अनुशासन के कारण ही हम इस मुकाम तक पहुँचे हैं। छात्रों को संबोधित करते हुए कहा कि सफलता का मूल मंत्र है जीवन में मिलने वाले अवसरों का अपनी योग्यता एवं क्षमता अनुसार लाभ उठाएं। किसी भी क्षेत्र में असफल होने पर हार न माने अपितु निरंतर प्रयास करते रहे। स्कूल निदेशक श्री अनिरुद्ध सचदेवा ने आगंतुकों का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि हम विगत 45 वर्षों से अपनी संस्कृति अनुरूप नैतिक मूल्य आधारित शिक्षा के साथ साथ विज्ञान, तकनीक और कला के विविध क्षेत्रों में छात्रों को उनकी रुचि के अनुसार शिक्षा प्रदान कर समाज के प्रति अपने दायित्व का निर्वाह कर रहे हैं और भविष्य में भी करते रहेंगे।
वर्ष भर स्कूल में आयोजित शिक्षा, खेल, कला और रचनात्मक स्तर विभिन्न प्रतियोगिताओं के माध्यम से हम छात्रों की छिपी प्रतिभा को उजागर कर उसे तराशने का कार्य करते हैं। इससे बच्चों का आत्मविश्वास बढ़ता है और वे जीवन में आने वाली चुनौतियों का सकारात्मक दृष्टिकोण से सामना कर देश और समाज को विकसित करने में सहायक होते हैं। हमारी स्पर्धा दूसरों से नहीं, अपने आप से है। इस दिशा में हम निरंतर अपना श्रेष्ठ देने के लिए अग्रसर है। कार्यक्रम के अंत में स्कूल निदेशक श्री अनिरुद्ध सचदेवा ने सभी अतिथियों को स्मृति चिन्ह देकर उनका आभार प्रकट।